Hello everyone, target with alok online IAS institute में स्वागत है आप सभी। आज मैं civil services exams point of view से बेहद ही कंसेप्चुअल टॉपिक आपके समक्ष जा रहा हूँ। आमतौर पे ये लगता बड़ा आसान है, बट ये पूरी तरह से संकल्पनात्मक है, कंसेप्चुअल है, बेहद सिंपल टॉपिक है। लेकिन जब हम इसके अंदर अंतर्निहित कंसेप्ट को समझेंगे तब हम इसकी गंभीरता को समझ पाएंगे। टॉपिक का नाम है संविधान का वर्गीकरण। संविधान का वर्गीकरण मीन्स क्लासिफिकेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, संविधान वर्गीकरण। देखिए, आमतौर पे विश्व में जहां कहीं भी फंक्शनल डेमोक्रेसी है, जहां लोकतंत्र व्यवहार में लाया जाता है, वहां आपको अमूमन जो संविधान दिखते हैं उनको अगर हम क्लासिफाई करें, अगर वर्गीकृत करें, तो दो अलग-अलग आयामों पर उन्हें वर्गीकृत किया जा सकता है। एक, उनके संकलन के आधार पे, या फिर संविधान का संकलन किस तरीके से किया गया है, उन्हें कोडिफाइड कैसे किया गया है, और दूसरा, संविधान के प्रावधानों के रूप में जो अंतर्निहित सिद्धांत है, जो इनहेरेंट प्रिंसिपल्स है, जो इनहेरेंट वैल्यूज हैं, यानी अंतर्निहित मूल्यों के आधार पे, अंतर्निहित सिद्धांतों के आधार पे संविधान का क्या कुछ वर्गीकरण होगा, ये हम लोग आज के सेशन में सीखने का प्रयास करेंगे। तो <clears throat> संविधान को बेसिकली हम दो तरीके से वर्गीकृत करते हैं, दो प्रकार से वर्गीकृत करते हैं। दो प्रकार से संविधान वर्गीकृत होते हैं। पहला, संकलन के आधार पे। संकलन समझ रहे हैं, उन्हें किस तरीके से कोडिफाई किया जाता है, है ना, किस तरीके से संविधान के तमाम प्रावधान एक दूसरे के साथ पिरोए जाते हैं, किस तरीके से संविधान के तमाम प्रावधानों के माध्यम से संविधान रूपी दस्तावेज का संकलन होता है, ये हम समझेंगे संकलन के आधार पे।
आधार पर। और वर्गीकरण का जो दूसरा पैटर्न है, जिसके आधार पे हम वर्ल्ड वाइड लेवल पे कॉन्स्टिट्यूशंस को क्लासिफाई करते हैं, संविधानों को वर्गीकृत करते हैं, वो है संविधान में अंतर्निहित मूल्यों के आधार पर, अंतर्निहित मूल्यों के आधार पर, है ना, या फिर संविधान में किस तरह के वैल्यूज हैं, वैल्यूज के आधार पे, प्रिंसिपल्स के आधार पर। ओके, जब संविधानों को संकलन के आधार पर वर्गीकृत किया जाता है तो ये मूलतः दो तरीके के निकल कर आते हैं, या तो संविधान लिखित होगा या फिर संविधान अलिखित होगा। अलिखित यानी लिखित संविधान बनाम अलिखित संविधान, आज के सेशन में हम लोग समझेंगे। और अगर, और अगर क्या आज ही यह भी समझने का प्रयास करेंगे कि अंतर्निहित मूल्यों के आधार पर संविधान के क्या कुछ वर्ग होते हैं, अलग-अलग वर्ग। ध्यान देंगे, जब हम लोग अंतर्निहित मूल्यों के आधार पर संविधान का वर्गीकरण करेंगे तो हमें बेसिकली दो तरह के संविधान मिलेंगे, एक लोकतांत्रिक संविधान, लोकतांत्रिक संविधान और दूसरा अलोकतांत्रिक संविधान, अलोकतांत्रिक संविधान। यानी अगर सीधी सादी भाषा में कहा जाए तो आज की क्लास में मैं आपसे यह डिस्कस करने जा रहा हूं कि लिखित संविधान क्या होता है, अलिखित संविधान क्या होता है। साथ ही साथ मैं यह भी डिस्कस करने जा रहा हूं कि लोकतांत्रिक संविधान किसे कहते हैं, अलोकतांत्रिक संविधान किसे कहते हैं। तो कहीं ना कहीं संविधान का वर्गीकरण रूपी जो आज का टॉपिक है, इसके दो पहलू हम लोग पढ़ेंगे। फर्स्ट, फर्स्ट फेसेट संकलन के आधार पर संविधानों का वर्गीकरण, सेकेंड फेसेट अंतर्निहित मूल्यों अथवा सिद्धांतों के आधार पर संविधान का वर्गीकरण। तो चलिए एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले फेसेट नंबर वन, यानी आज के विमर्श का पहला पहलू, प्रथम पहलू, संकलन के आधार पर संविधान का वर्गीकरण।
ठीक है, देखिए, किसी भी संविधान को संकलन के आधार पर वर्गीकृत करने से पहले ये हमें जान लेना होता है कि संविधान होता क्या है। तो आपको बताऊं, संविधान मूलतः एक दस्तावेज होता है, दस्तावेज जिसको अंग्रेजी में डॉक्यूमेंट कहते हैं। संविधान एक दस्तावेज होता है। दस्तावेज समझ रहे हैं, जैसे मान लीजिए आपके पास अलग-अलग विषय वस्तुओं का कंटेंट होता है, नोट्स होता है, आप कुछ मान लीजिए कंपाइल करके अपनी फाइल में रखे हुए हैं, सपोज आपके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन से संबंधित डॉक्यूमेंट्स, वो दस्तावेज हुआ। आपके पास किसी विषय वस्तु का क्लास नोट्स है तो वह भी आपका दस्तावेज है। यानी दस्तावेज शब्द का इस्तेमाल मैं इसलिए कर रहा हूं कि दस्तावेज का मतलब ही होता है कि हर हाल में यह लिखित होगा। समझ रहे हो मेरी बात? डॉक्यूमेंट अलिखित हो ही नहीं सकता। अब मान लीजिए आपके पास आपकी फाइल में सपोज 10 वाइट सीट्स हैं, 10 सफेद पन्ने हैं। सफेद पन्ने हैं का मतलब हुआ कि उन पन्नों पर कुछ भी नहीं लिखा हुआ है। आप चाहे उसे कितना भी कंपाइल कर लें, फाइल बना लें, नोटबुक बना लें, तो क्या आप उसे दस्तावेज करार दे पाएंगे? नहीं दे पाएंगे। दस्तावेज तब तक नहीं कह पाएंगे जब तक उन पन्नों पर कुछ लिखा ना हो। क्लियर है? तो एक बात तो तय हो गया संविधान शब्द से ही कि संविधान जिन पन्नों का दस्तावेज होगा उन पन्नों पर लिखा जरूर होगा। सीधी सी बात, एकदम मैं लेमैन्स टर्म में आपको बता रहा हूं। अगर आज का टॉपिक आप आसानी से समझ जाते हैं तो आप समझ लीजिए कि सिविल सेवा की तैयारी करना सबके लिए आसान है, क्योंकि बेसिकली इसी तरह से चीजें हमें समझनी होती है। और आज का टॉपिक अगर समझ में नहीं आया तो फिर इस बात पे जरूर आ, मंथन करना होगा कि whether you are competent to prepare for civil services examinations और नॉट, है ना। और अगर ये टॉपिक समझ में आ जाता है तो समझ लेना कि आप 100% फिट हैं सिविल सेवा की तैयारी के लिए। देखिए मैंने क्या कहा, संविधान एक दस्तावेज होता है। अभी आगे तक की बात सुनेंगे तो क्लियर होगा, नहीं तो तुरंत तुरंत आप सोचेंगे कि मैंने बोला दस्तावेज और लिखित होता है, तो फिर यहाँ पिछले पन्ने पे मैं संविधान को लिखित व अलिखित में क्यों बांटा हूं। अभी आगे की चर्चा सुनेंगे तो चीजें सुस्पष्ट हो जाएगी कि संविधान के लिखित व अलिखित होने का क्या तात्पर्य है, यानी लिखित संविधान व अलिखित संविधान का वास्तव में मतलब क्या है। कई दफा चीजें जैसा दिखती है वैसा होती नहीं है, है ना। तो एक एक चीज को समझते हैं। मैंने बोला संविधान एक दस्तावेज होता है और आपको दस्तावेज समझाया कि दस्तावेज का मतलब सामान्य भाषा में मान लीजिए आपके पास 20 पन्नों का कोई कंपाइलेशन है, है ना, और उन पन्नों पर अगर कुछ भी नहीं लिखा है तो समझिए कि वो डॉक्यूमेंट नहीं हो सकता।
यानी उस पर अगर कुछ लिखा होगा तो ही वो डॉक्यूमेंट कहलाएगा। तो शुरुआत में ही मैंने कहा कि संविधान भी एक दस्तावेज होता है, इसका मतलब कि संविधान के अंदर जो कुछ भी दिया गया हो, जाहिर सी बात है लिखित फॉर्म में होना चाहिए। अगर लिखित ना हो तो वो डॉक्यूमेंट कहलाएगा ही नहीं। दूसरी बात, दूसरा सवाल ये उठेगा कि जब आपके पास आपका क्लास नोट्स भी आपका डॉक्यूमेंट हुआ और संविधान को भी मैं डॉक्यूमेंट बोल रहा हूं, तो फिर इन दोनों में क्या फर्क है? तो आपको बताऊं, संविधान रूपी जो दस्तावेज है यह वैधानिक मान्यता प्राप्त दस्तावेज होता है, यानी कोई साधारण दस्तावेज नहीं होता। इस दस्तावेज को वैधानिकता प्राप्त होती है, यह वैधानिक मान्यता प्राप्त दस्तावेज होता है। ठीक, अब मान लीजिए आपके पास रसायन शास्त्र का दस्तावेज है, तो जाहिर सी बात है उस दस्तावेज में रसायन शास्त्र से संबंधित चीजें आप लिखे होंगे, नोट्स लिखे होंगे। इतिहास का दस्तावेज है तो आपने उसमें इतिहास से संबंधित बातें होंगी। तो ये संविधान के लिए जो मैं वैधानिक मान्यता प्राप्त दस्तावेज करार दे रहा हूं, तो मन में सवाल आएगा ना कि आखिर इस दस्तावेज में क्या होता है, है ना, संविधान रूपी दस्तावेज में क्या होता है। तो आपको बताऊं, संविधान रूपी दस्तावेज के अंदर देश की राज व्यवस्था को, देश की राज व्यवस्था को संचालित करने वाले सिद्धांत समाहित होते हैं। देश की राज व्यवस्था को संचालित करने वाले सिद्धांत संकलित होते हैं। संकलित मतलब लिखे गए होते हैं। क्लियर है? तो अब तक हमने ये समझा कि संविधान एक दस्तावेज होता है। कैसा दस्तावेज? एक ऐसा दस्तावेज जिसे वैधानिक मान्यता प्राप्त होती है। इस दस्तावेज में क्या होता है? तो आपका जवाब क्या होगा? इस दस्तावेज में हर वो बातें उल्लेखित होती है जिसके द्वारा किसी देश की राज व्यवस्था का संचालन किया जाता है। साधारण शब्दों में कहें तो कह सकते हैं कि हर वो बातें उल्लेखित होती है इस दस्तावेज में जिसके द्वारा देश की शासनिक प्रशासनिक व्यवस्था का संचालन होता है। क्लियर है? चलिए, सामान्य रूप में आपने संविधान का मतलब समझ लिया कि संविधान वैधानिक मान्यता प्राप्त एक दस्तावेज होता है जिसके अंदर देश की शासनिक प्रशासनिक व्यवस्था को चलाने के लिए जो भी बातें आवश्यक होती है उन बातों का यहां उल्लेख किया गया होता है। क्लियर? इसके अलावा आपको बताऊं, संविधान, अब चूंकि अभी मैं लिखित व अलिखित की बात नहीं कर रहा हूं, अभी सीधे संविधान की बात कर रहा हूं। इसके बाद हम लोग लिखित व अलिखित पर भी आएंगे, इसके वर्गीकरण पर भी आएंगे। एनीवे, संविधान सदैव देश की सर्वोच्च विधि कहलाता है। देश की सर्वोच्च विधि।
यानी संविधान से बड़ा देश में कोई कानून नहीं होता। ये केवल भारत के संदर्भ में ही नहीं, विश्व के कहीं भी जिस देश का जैसा भी संविधान हो, संविधान संबंधित देश का सबसे बड़ा कानून होता ही होता है, इसमें कोई दो राय नहीं है। भले अगर आप उन देशों के संविधानों की भी बात करें जिनके संवैधानिक प्रावधान और उस देश की विधायिका के द्वारा बनाए जाने वाले साधारण विधान या साधारण कानून में कोई फर्क नहीं होता, तो भले ना हो, साधारण कानून ही वहां सर्वोच्च कानून हो जाता है, यानी साधारण कानून ही वहां संविधान हो जाता है। तो संविधान शब्द के साथ हमेशा देश की सर्वोच्च विधि का तमगा लगा ही लगा होगा, चाहे जिस रूप में हो। तो सीधी सी बात है, संविधान देश की सर्वोच्च विधि होता है। अगर आपसे कोई कहे कि संविधान देश की सर्वोच्च विधि है, विधि है, इसका क्या तात्पर्य है? तो इसका मतलब यह हुआ कि देश में जो देश की विधि निर्मात्री संस्था होती है, यानी विधायिका होती है, विधायिका के द्वारा जब कभी भी किसी नई विधि का सृजन किया जाएगा, तब उस स्थिति में विधायिका को यह ध्यान रखना होगा कि नई विधि के प्रावधान संविधान के प्रावधानों के साथ तालमेल रख रहे हैं या नहीं। अगर देश में बनाई गई कोई भी नई विधि संविधान के प्रावधानों को अगर चुनौती देती है, संविधान के प्रावधानों से अगर विमुख होती है, संविधान के प्रावधानों से अगर असाम्यता रखती है, असमानता रखती है, समरूपता नहीं रखती, उस स्थिति में उस विधि को गैर वैधानिक करार दे दिया जाएगा। इसका मतलब कि देश का संविधान देश के अंदर बनने वाले किसी भी कानून के लिए एक तरह से आ, पैरामीटर होता है, उसका परीक्षण करने वाला एक पैरामीटर होता है। संविधान रूपी पैरामीटर पर ही नई विधियों की वैधता या अवैधता का आकलन किया जाता है। लिहाजा संविधान हुआ ना देश की सर्वोच्च विधि, यानी कोई भी नई विधि अस्तित्व में तभी लाई जा सकती है जब वह संविधान से तालमेल रखेगी। कहीं ना कहीं विधियों की जो रियलिटी टेस्ट है उसका टेस्ट संविधान के द्वारा होता है। लिहाजा संविधान देश की सर्वोच्च विधि या देश का सबसे बड़ा कानून कहलाता है। Fundamental law of the land, देश की मौलिक विधि, मौलिक विधि। ओके, एक और बात आपको बता दूं, किसी भी देश का संविधान यह बतलाता है कि देश की राज व्यवस्था की प्रकृति क्या है। राज व्यवस्था की प्रकृति।
समझ रहे हैं? अगर हम राज व्यवस्था की विभिन्न प्रकृतियों की बात करें तो संभव है किसी देश की राज व्यवस्था एकात्मक हो, संभव है किसी देश की राज व्यवस्था संघात्मक हो संघात्मक हो। यह भी संभव है किसी देश की राज व्यवस्था ना तो पूर्णतः एकात्मक हो, ना ही पूर्णतः संघात्मक। कहने का मतलब कि एकात्मकता तथा संघात्मकता का सम्मिश्रण हो, जिसे हम सामान्य भाषा में अर्ध संघात्मक कहते हैं। क्या बोलते हैं? अर्ध संघात्मक। अर्ध संघात्मक। क्लियर है? तो किसी भी देश की राज व्यवस्था की अगर प्रकृति का आकलन करना हो तो सबसे सिंपल तरीका होता है संविधान की प्रकृति का आकलन कर लीजिए। और संविधान की प्रकृति का आकलन कैसे करेंगे? संविधान के नेचर को कैसे पहचानेंगे? ज़ाहिर सी बात है उसके प्रावधानों को रेफर करके। अगर संविधान के प्रावधान एकात्मकता की तरफ़ इंगित करते हो तो समझ जाइएगा कि देश की राज व्यवस्था की प्रकृति एकात्मक है। अगर संविधान के प्रावधान संघात्मकता को निर्दिष्ट करते हो तो समझ जाएँगे कि देश की राज व्यवस्था की प्रकृति संघात्मक है। अगर संविधान में कुछ प्रावधान एकात्मक पहलुओं को इंगित करते हैं, कुछ प्रावधान संघात्मकता की तरफ़ इशारा करते हैं, इसका मतलब कि देश की राज व्यवस्था में एकात्मकता व संघात्मकता दोनों का मिश्रण है। तो वैसी स्थिति में हम क्या बोलेंगे? राज व्यवस्था की प्रकृति अर्ध संघात्मक है। लेकिन इसका आकलन कैसे हुआ? इसका जायजा हमें कैसे हासिल हुआ, कैसे प्राप्त हुआ? संविधान की प्रकृति का आकलन करके। तो सिंपल सी बात है, nature of constitution is directly proportionate to nature of polity prevailing in a country. यानी किसी देश के संविधान की जो प्रकृति होगी वही प्रकृति उस देश की राज व्यवस्था की भी होगी। अगर कोई कहे कि भारत का संविधान संघात्मक है तो इस बात को कहने में कोई लाग लपेट नहीं होनी चाहिए कि भारत की राज व्यवस्था की प्रकृति भी संघात्मक है। समझ रहे हैं मेरी बात? अगर कोई कहे कि इंग्लैंड का संविधान एकात्मक है तो यह सुस्पष्ट है कि इंग्लैंड की राज व्यवस्था की प्रकृति भी क्या होगी? एकात्मक होगी। वही अगर बात को घुमा के कहा जाए कि इंग्लैंड की राज व्यवस्था की प्रकृति एकात्मक है तो आपको नहीं लगता कि इससे साफ साफ पता चल जाएगा कि इंग्लैंड के संविधान की प्रकृति भी एकात्मक होगी? क्योंकि जैसी संविधान की प्रकृति होगी राज व्यवस्था की भी वैसी ही प्रकृति होगी। अब यह भी जान लेते हैं कि राज व्यवस्था की एकात्मक प्रकृति से क्या तात्पर्य है, संघात्मक प्रकृति से क्या तात्पर्य है। फिर देख लेंगे अर्ध संघात्मक के बारे में भी। ठीक है, देखिए जहां कहीं भी राज व्यवस्था का एकात्मक स्वरूप होता है वहां शासनिक प्रशासनिक व्यवस्था में केंद्रीयकरण पाया जाता है, सेंट्रलाइजेशन। समझ रहे हैं मेरी बात? तो एकात्मक प्रकृति वाले राज व्यवस्था में शासनिक प्रशासनिक व्यवस्था का केंद्रीयकृत स्वरूप पाया जाता है। केंद्रीयकृत स्वरूप, केंद्रीयकृत स्वरूप पाया जाता है। केंद्रीयकृत स्वरूप का मतलब हुआ कि देश में एक सेंट्रल गवर्नमेंट होगी और वह सेंट्रल गवर्नमेंट समूचे देश की शासनिक प्रशासनिक व्यवस्था के संचालन का अधिकार अपने पास रखेगी, शक्तियाँ अपने पास रखेगी। समझ रहे हैं मेरी बात? यानी केंद्र सरकार अपनी शक्तियाँ किसी दूसरी निकाय के साथ साझा नहीं करेगी। यानी यहाँ पर हम शक्तियों के विभाजन की संकल्पना नहीं पाते, डिवीजन ऑफ पावर यहाँ पर नहीं होता, डिवीजन ऑफ पावर नहीं होता, शक्तियों के विभाजन की संकल्पना यहाँ गौण होती है। यानी आपको ऐसा नहीं दिखेगा कि जैसे केंद्र सरकार हो गई, राज्य सरकार हो गई, जिस तरीके से केंद्र सरकार हुआ राज्य सरकार, दोनों ही में संविधान कुछ कुछ शक्तियों का वितरण करता है, ये सब यहाँ नहीं दिखेगी। यानी देश के शासन प्रशासन से संबंधित समस्त जो निर्णय लेने होंगे वो केंद्र के द्वारा ही लिया जाएगा। वो अलग बात है कि प्रशासनिक सहूलियत को लाने के लिए हो सकता है क्षेत्रीय परिषदें हों, जोनल काउंसिल्स हों, लोकल सेल्फ गवर्नमेंट्स हो, बट वो लोकल सेल्फ गवर्नमेंट्स या जोनल काउंसिल्स सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ, केंद्रीय हुकूमत के साथ दावेदार के रूप में शक्तियाँ साझा नहीं करेंगी। ये आमतौर पे एकात्मक राज व्यवस्था के अंदर देखा जाता है। यानी सामान्य भाषा में आप समझें तो राज व्यवस्था के एकात्मकता, एकात्मक स्वरूप का मतलब हुआ शासनिक प्रशासनिक व्यवस्था की केंद्रीयकृत प्रकृति या केंद्रीयकृत स्वरूप। ये एकात्मकता की पहचान होती है। आमतौर पे यह व्यवस्था उन देशों में, अ, सफल होती है जो देश जनसंख्या के लिहाज से छोटे हों, यानी जिसकी भारी भरकम जनसंख्या ना हो, क्षेत्रफल के लिहाज से भी वो छोटे हो, जहाँ की, आ, एक ही जगह कोई केंद्रीयकृत सत्ता पूरे देश की शासनिक प्रशासनिक व्यवस्था का समुचित तरीके से, समुचित ढंग से, आ, संचालन कर सके, अपने दायित्वों का निर्वहन कर सके। अब अगर मान लीजिए बहुत बड़ा देश हो तो ऐसे में कोई भी केंद्रीय हुकूमत आपको लगता है कि पूरे देश की, आ, शासनिक व्यवस्था को ठीक तरीके से संभाल पाएगी? नहीं संभाल पाएगी। ये छोटे देशों में ये संभव हो पाता है, छोटे देशों में, और खास करके छोटे देशों में भी उन देशों में जहां की जो जनसंख्या है वो एक तरह से बहुलवादी जनसंख्या नहीं है। कहने का मतलब कि जनसंख्या के अं-, जनस-, जनसंख्या के अंदर, लोगों के अंदर बहुत ज्यादा वैविधताएँ ना हो, डाइवर्सिटीज उतनी ज्यादा ना हो।
जहाँ देश की जनसंख्या में भिन्न भिन्न प्रकार की विविधताएँ होंगी, वहाँ फिर शासन प्रशासन का केंद्रीयकृत स्वरूप आमतौर पर फिसड्डी हो जाएगा। तो वहाँ के लोग एकात्मक प्रकार की राज व्यवस्था को अपनाने से बचते हैं, है ना? तो सामान्य विभेद आप सामान्य मतलब यही समझेंगे एकात्मक राज व्यवस्था का कि यहाँ पर शासनिक प्रशासनिक व्यवस्था का केंद्रीयकृत स्वरूप देखने को मिलता है, सेंट्रलाइज्ड, शक्तियों का कहीं विभाजन नहीं होगा, समस्त शक्तियाँ केंद्र के हाथों में निहित होंगी। वहीं जब बात संघात्मक राज व्यवस्था की होती है तो संघात्मक राज व्यवस्था हमेशा हमेशा शासन प्रशासन के विकेंद्रीकृत स्वरूप के लिए जाना जाता है, decentralised mode of governance and administration. शासन प्रशासन का विकेंद्रीकृत स्वरूप, विकेंद्रीकृत स्वरूप, ये बेसिकली संघात्मक राज व्यवस्था वाले देशों में यह महसूस किया जाता है। यहां पर क्या होगा कि जो केंद्रीय हुकूमत होगी, सेंट्रल अथॉरिटी जिसको कह सकते हैं, केंद्रीय हुकूमत, देश की सर्वोच्च शक्तियां या सर्वस्व शक्तियां केवल व केवल इसी के हाथों में निहित नहीं होगी, बल्कि केंद्रीय हुकूमत के साथ साथ और भी साझेदार हुकूमतें होंगी, साझेदार हुकूमतें जिनके मध्य, इन दोनों के मध्य शक्तियों का विभाजन होगा, यानी डिवीजन ऑफ पावर होगा। सामान्य भाषा में समझ लीजिए, यहाँ सेंट्रल गवर्नमेंट है, यहाँ स्टेट गवर्नमेंट्स है, इन दोनों के बीच शक्तियां साझा होंगी, डिवीजन ऑफ पावर एग्जिस्ट करेगा। समझ रहे मेरी बात? तो जहां भी शक्तियां साझा होंगी तो जाहिर सी बात है शासन व प्रशासन के स्वरूप में विकेंद्रीकरण देखने को मिलेगा। तो आमतौर पे फेडरल स्ट्रक्चर का कोई भी स्वरूप आपको दिखे, चाहे वो यूनियन टाइप फेडरल स्ट्रक्चर हो, फेडरेशन हो या कॉन्फेडरेशन हो, यानी चाहे संघ की बात हो, परिसंघ की बात हो या महासंघ की बात हो, संघीय ढांचे में हमेशा हमेशा केंद्रीय हुकूमत, समझ रहे हैं, अपनी इकाइयों के साथ शक्तियां साझा करती है। और इसका साफ साफ इंडिकेशन यही होता है कि शासनिक प्रशासनिक व्यवस्था में विकेंद्रीयकृत स्वरूप आपको देखने को मिलेगा, decentralised mode of governance and administration यहां देखने को मिलेंगे। अब सवाल ये उठता है कि किन देशों के लिए संघात्मक राज व्यवस्था ज्यादा सुटेबल होती है? तो जाहिर सी बात है वे देश जो जनसंख्या के लिहाज से काफी भारी भरकम जनसंख्या रखते हों, वे देश जो क्षेत्रफल के लिहाज से काफी बड़े हों, एक केंद्रीय हुकूमत के द्वारा समूचे देश के शासनिक प्रशासनिक दायित्वों का निर्वहन करना संभव ना हो, तो वैसे में क्या होता है, केंद्रीय हुकूमत अपनी शक्तियां अपनी इकाइयों के साथ साझा करती है और डिवीजन ऑफ पावर वहां एक तरह से ऑब्जर्व किया जाता है, महसूस किया जाता है। शासन प्रशासन का विकेंद्रीकृत स्वरूप दिखेगा।
उन देशों के लिए भी संघात्मक राज व्यवस्था अपरिहार्य हो जाती है, बेहद आवश्यक हो जाती है, जिन देशों की जनसंख्या विविधता मूलक हो। जैसे भारत में तमाम तरह की विविधताएँ हैं, क्षेत्रीय विविधताएँ, भाषाई विविधताएँ, है ना, धार्मिक विविधताएँ, सांस्कृतिक विविधताएँ, प्लस जनसंख्या के लिहाज से ये किसी से नहीं छुपा है कि हम कितने भारी भरकम आबादी वाले देश हैं। विशालता के लिहाज से भी जग जाहिर है कि हम कितने बड़े देश हैं, भौगोलिक रूप से कितनी विशालता है भारत की, उपमहाद्वीपीय संरचना है इसकी, सब कंटिनेंटल कहीं ना कहीं इसका साइज है। तो ये अपने आप में ये सारी परिस्थितियाँ दर्शा देती है कि इस तरह के देशों में राज व्यवस्था का कैसा स्वरूप चाहिए, विकेंद्रीकृत स्वरूप चाहिए। और राज व्यवस्था के विकेंद्रीकृत स्वरूप को आजमाने के लिए आपके लिए आवश्यक हो जाता है संघात्मकता के साथ जाना। अर्ध संघात्मक व्यवस्था से क्या तात्पर्य है? अर्ध संघात्मक व्यवस्था का मतलब ये हुआ कि देश के शासनिक प्रशासनिक स्वरूप में कुछ सीमाओं तक आपको सेंट्रलाइजिंग टेंडेंसी दिखेगी, यानी केंद्रीयकृत प्रवृत्ति, तथा कुछ हद तक विकेंद्रीयकरण का भी भाव देखने को मिलेगा। तो जहाँ पर कहीं ना कहीं एकात्मकता के भी गुण हो और संघात्मकता के भी गुण हो, तो उसी को हम लोग बोलते हैं अर्ध संघात्मकता। यानी कुछ मौकों पर शासन प्रशासन का स्वरूप पूरी तरह से केंद्रीकृत हो जाएगा, कुछ मौकों पर यह विकेंद्रीकृत रहेगा। तो यही बेसिकली आमतौर पे आ, ये तीन स्वरूप पाए जाते हैं राज व्यवस्था के। और इनके बारे में अगर जानना हो, मान लीजिए मैंने कहा कि किसी देश की राज व्यवस्था का जो स्वरूप है, जो उसकी प्रकृति है, वो संघात्मक है, तो इसका पता कैसे चलेगा मुझे? इसका पता चलेगा उस देश के संविधान को रेफर करने के बाद, उस देश के संविधान को पढ़ने और समझने के बाद कि आखिर संविधान किस तरफ इशारा करता है, संविधान की क्या प्रकृति है। अगर संविधान की प्रकृति संघात्मक है तो तय मानिए देश की राज व्यवस्था की प्रकृति भी संघात्मक ही होगी। तो क्लियर है संविधान से क्या-क्या जानकारियाँ मिलती है। अब तक हमने दो तीन बातें समझी। पहली बात कि संविधान वैधानिक मान्यता प्राप्त एक ऐसा दस्तावेज होता है जिसके अंदर देश की शासनिक प्रशासनिक व्यवस्था को चलाने वाले सभी पहलू, सभी सिद्धांत, सभी बिंदु समाहित होते हैं। दूसरी बात हमने समझी संविधान के बारे में कि संविधान देश की सर्वोच्च विधि होता है, देश का सबसे बड़ा कानून होता है। यानी देश में जब भी कोई नया कानून बनाया जाएगा तो उस कानून की वैधता का आकलन इसी आधार पर किया जाएगा कि वह कानून संविधान के प्रावधानों से सुमेल रखता है कि नहीं, मैचिंग रखता है कि नहीं। अगर मिसमैचिंग रखेगा तो वैसे में उस कानून की वैधता कहीं ना कहीं अधर में लटक जाएगी। तो इस लिहाज से संविधान देश की सर्वोच्च विधि हुआ। तीसरी बात हमने समझी कि संविधान के माध्यम से हमें पता चलता है कि देश की राज व्यवस्था की प्रकृति कैसी है।
इन चीजों का हम आसानी से आकलन कर पाते हैं। संविधान हमें यह भी बतलाता है कि देश में किस तरह की सरकार है, आखिर संसदात्मक सरकार है या अध्यक्षात्मक सरकार है या कैसी सरकार है, इसकी हमें जानकारी मिलती है संविधान से। तो अगला पॉइंट यहाँ आप मेंशन कर लेंगे कि संविधान के माध्यम से हमें अगली जानकारी क्या मिलती है, देश में किस प्रकार की सरकार है, है ना। कहने का मतलब कि देश में संसदात्मक सरकार है या अध्यक्षात्मक सरकार है या फिर अर्ध अध्यक्षात्मक सरकार है, अर्ध अध्यक्षात्मक सरकार है, ये हमें पता चलता है संविधान के द्वारा। जब संविधान के प्रावधानों को आप पढ़ेंगे, रेफर करेंगे, देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि संविधान के प्रावधान किस तरह की सरकार की व्यवस्था करते हैं देश के अंदर, संसदात्मक सरकार की व्यवस्था कर रहे हैं या फिर अध्यक्षात्मक सरकार की। जैसे भारत के संविधान को आप रेफर करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि भारत का संविधान भारत के लिए संसदात्मक सरकार का प्रावधान करता है। अगर आप अमेरिकी संविधान को रेफर करेंगे, अमेरिकी संविधान को पढ़ेंगे तो आपको बेहद आसानी से पता चल जाएगा कि अमेरिका का संविधान सरकार के अध्यक्षात्मक स्वरूप की वकालत करता है। और जिस देश का सरकार, जिस देश का संविधान सरकार के जिस स्वरूप को बयां करेगा, जाहिर सी बात है उस देश में उसी प्रकार की सरकार होगी। भारत का संविधान भारत के लिए संसदीय सरकार की व्यवस्था करता है, तो देखिए हमारे में, हमारे यहाँ संसदात्मक सरकारों का प्रावधान है। आगे समझेंगे हम लोग कि संसदात्मक सरकार का क्या तात्पर्य है, अध्यक्षात्मक सरकार का क्या तात्पर्य है, संसदात्मक सरकारों व अध्यक्षात्मक सरकारों में क्या फर्क होता है, किस देश के लिए संसदात्मक सरकार अध्यक्षात्मक सरकार की तुलना में ज्यादा उपयुक्त होती है, सुटेबल होती है, किस देश में, है ना, संसदात्मक सरकार की तुलना में अध्यक्षात्मक सरकार ज्यादा उपयुक्त होगी। तो देश की परिस्थितियों का भी आकलन करेंगे और इस तरह से हम लोग समझेंगे संसदात्मक व अध्यक्षात्मक में विभेद। और जहां दोनों का मिला जुला स्वरूप हो वहां क्या होगा, अर्ध अध्यक्षात्मक प्रकार की सरकार होगी वहां। क्लियर है ये बात? चलिए, तो इस तरह से हम लोगों ने संविधान के माध्यम से ये तीन चार चीजें अभी समझी। मैं एक साथ करके इसको एक जगह मेंशन कर दूंगा, समअप कर दूंगा, अभी बस एक एक करके समझते जाइए। एक और बात, अब देश के अंदर सरकार कैसी होगी इसका तो आकलन हमने संविधान के माध्यम से कर लिया। अब सवाल ये उठता है कि सरकार चाहे संसदात्मक हो, चाहे अध्यक्षात्मक हो या फिर अर्ध अध्यक्षात्मक हो, हमेशा ध्यान रखेंगे चाहे सरकार किसी भी प्रकार की हो। अभी यहाँ पर, यहाँ मैं प्रकार को मिस कर दे रहा हूं, बात संसदात्मक की हो, अध्यक्षात्मक की हो या अर्ध अध्यक्षात्मक की हो, सरकार के सदैव सदैव तीन अंग होंगे। तीन अंग कौन कौन? विधायिका, कार्यपालिका व न्यायपालिका। विधायिका, कार्यपालिका व न्यायपालिका, ये सरकार के तीन अंग हैं, यानी इन्हीं तीनों अंगों से मिलकर कोई भी सरकार बनती है। अगर कहे कि कोई कहे कि हमारे यहाँ संसदात्मक सरकार है, तो क्या हुआ? संसदात्मक सरकार है तो भी उसके तीन अंग होंगे, कौन कौन? विधायिका, कार्यपालिका व न्यायपालिका। अगर मान लीजिए आपको पता चला कि किसी देश में अध्यक्षात्मक प्रकार की सरकार है तो भी कोई दिक्कत नहीं, वहां भी अध्यक्षात्मक सरकार के तीन अंग होंगे, विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका। अगर किसी देश में अर्ध अध्यक्षात्मक प्रकार की सरकार हो तो वहां भी आपको सरकार के तीनों अंग दिखेंगे, विधायिका, कार्यपालिका व न्यायपालिका। और ये तीनों अंग आपसी सामंजस्य से ही सरकार को कॉन्स्टिट्यूट करते हैं, सरकार को एक तरह से निर्मित करते हैं। सरकार का जो विधायी अंग है, जिसको हम विधायिका कहते हैं, इसका मूल उद्देश्य विधि सृजन होता है। सामान्य भाषा में कहें तो कानून बनाना। कानून बनाने का दायित्व तो किसके पास होता है? मूलतः विधायिका के पास होता है। देश के अंदर कानून बनाने की पहल करना, कानूनों का क्रियान्वयन सुनिश्चित करना, नीतियों का, नीतियों को लागू करना, देश के प्रशासन का दायित्व तो संभालना, ये समस्त जिम्मेदारियां कार्यपालिका के पास होती है। कार्यपालिका को मैं यहां तारांकित कर दे रहा हूं क्योंकि इस पे लौट के एक बार फिर से मैं आऊंगा पृथक रूप से, अलग से। न्यायपालिका सबको विदित है, देश के अंदर न्याय को सुनिश्चित करना या डिसाइड करना क्या गलत है क्या सही है। तो इस तरह से इन तीनों अंगों के मेल से सरकार बनती है। लेकिन आमतौर पे फंक्शनल डेमोक्रेसीज में जन सामान्य भाषा में हम लोग इसी कार्यपालिका को सरकार नाम से सुशोभित कर देते हैं कि ये सरकार है। जैसे मान लीजिए अभी केंद्र में किसकी सरकार है, बोलते हैं ना आप, मोदी सरकार है। तो भाई मोदी जी के नेतृत्व में जिसको आप सरकार बोल रहे हैं वो वास्तव में केंद्रीय कार्यपालिका है। अब चूंकि केंद्रीय कार्यपालिका इस, या फिर सिंपली, सिंपल भाषा में कहिए कि कार्यपालिका सरकार रूपी वाहन की ड्राइवर होती है, सरकार रूपी वाहन की ड्राइवर, ड्राइवर।
तो ज़ाहिर सी बात है, देश के शासन प्रशासन को किस दिशा में ले जाना है, कैसे करना है, है ना। अब मान लीजिए किसी वाहन पे आप बैठे हैं तो आप अपने आप को कहीं ना कहीं वाहन के चालक के ऊपर पूरी तरह से समर्पित कर देते हैं, ये मान के कि हाँ ये हमारी सुरक्षा का ख्याल रखेगा, ये हमें सकुशल हमें हमारे गंतव्य स्थान तक पहुंचा देगा। हकीकत तो ये है कि वो पूरी वाहन सरकार है, वाहन का केवल ड्राइवर ही सब कुछ नहीं है, लेकिन हाँ क्योंकि वाहन का ड्राइवर लीड रोल में है, सभी उस पर विश्वास करते हैं, लिहाजा अक्सर हम कार्यपालिका को ही सरकार कह के बोल देते हैं, जबकि सरकार का मतलब विधायिका भी हुई, न्यायपालिका भी हुई और कार्यपालिका भी, तीनों मिलकर सरकार बनती है। तो अगर तकनीकी भाषा में कहें तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जो मंत्रिपरिषद है या मंत्रिमंडल है, वह पूर्णतः सरकार नहीं है। आप कह सकते हैं कि सरकार का सबसे प्रोमिनेंट हिस्सा है। सरकार रूपी वाहन की वो ड्राइवर ज़रूर है, लेकिन संपूर्ण सरकार नहीं है। संपूर्ण सरकार के लिए ऑपोजिशन भी सरकार का हिस्सा माना जाता है, न्यायपालिका भी सरकार का हिस्सा मानी जाएगी, यानी विधायिका। विधायिका में पक्ष विपक्ष दोनों होंगे। अब मान लीजिए आप कांग्रेस पार्टी के संसद हैं, तो विधि निर्माण में तो उनकी भी भूमिका है। तो इसीलिए आमतौर पे जहाँ भी डेमोक्रेसी है वहाँ पर सत्तारूढ़ पार्टियों से यह अपेक्षा की जाती है कि विधि सृजन के कार्यों में पक्ष के साथ साथ विपक्ष की भी राय शुमारी का स्वागत करे, उसका भी इज्जत करे, उसका भी ध्यान रखे। और जहाँ इन चीजों का जितना ज्यादा ध्यान रखा जाता है, आप समझ लीजिए कि वह सरकार उतनी ही ज्यादा कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट बन पाती है, संवैधानिक सरकार बन पाती है। अगर आप विपक्ष को नजरअंदाज करेंगे, उनको ध्यान नहीं रखेंगे, तो ज़ाहिर सी बात है तमाम तरह के कानून बना सकते हैं, तमाम तरह की नीतियाँ बना सकते हैं, तो फिर वो लिमिटेड गवर्नमेंट नहीं हुई, फिर तो आप अनलिमिटेड गवर्नमेंट बनने की दिशा में जा रहे हैं। सीमित सरकार कहीं ना कहीं लोकतंत्र की प्री रिक्विजिट होती है, प्राथमिक प्राथमिक शर्त होती है। और सीमित सरकार का मतलब ही होता है कि संविधान सम्मत सरकार का चलना। और जब भी भारत जैसे देशों में, लोकतांत्रिक देशों में अगर सरकार संविधान सम्मत चले तो ज़ाहिर सी बात है वो विपक्ष का भी ध्यान रखेगी, क्योंकि विपक्ष को नजरअंदाज करने का मतलब कि विधायिका के बहुत बड़े हिस्से को आप नजरअंदाज कर रहे हैं।
खैर, ये कुछ गहरी बातें हैं, नियमित क्लासेस में इन पर विस्तार से हम लोग विमर्श करते हैं। अभी मैं लौट के सीधे अपने टॉपिक पे आता हूं। बस आपको इतना बता रहा था कि संविधान यह बतलाता है कि सरकार के विभिन्न अंगों की शक्तियों की सीमाएं क्या है। यानी सरकार के जो तीनों अंग है, विधायिका, कार्यपालिका व न्यायपालिका, समझ रहे हैं, ये तीनों अंग आखिर किस सीमा तक, किस हद तक अपनी शक्तियां रखते हैं। मीन्स विधायिका की शक्तियों की परिसीमा क्या होगी, परिधि क्या होगी, कार्यपालिका की शक्तियों की परिसीमा क्या होगी, न्यायपालिका की शक्तियों की परिसीमा क्या होगी, परिधि क्या होगी, चौहदी क्या होगी, यह हमें संविधान बतलाता है। आशा करता हूं संविधान से संबंधित आप ये तमाम बातें समझ पाए होंगे। एक बार मैं फटाफट राउंड में इसको समअप कर दे रहा हूं और फिर उसके बाद हम लोग आएंगे इसके वर्गीकरण पे, जो हमारा मूल टॉपिक है। क्योंकि वर्गीकरण को पढ़ाने से पहले अगर ये आप जान गए हैं तो फिर वर्गीकरण समझना आपके लिए बेहद आसान हो जाएगा। क्लियर है ये बात? देखिए, संविधान मैं लिखूंगा नहीं, केवल पॉइंट वाइज आपके सामने इन बातों को दोहरा दे रहा हूं ताकि हम समअप कर ले अब तक जो पढ़े हैं। पहली बात, संविधान क्या होता है? वैधानिक रूप से मान्यता प्राप्त एक दस्तावेज होता है। इस दस्तावेज में हर वो बातें उल्लेखित होती हैं जिनके माध्यम से देश के शासन प्रशासन को चलाया जाता है। सीधी बात, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, संविधान देश की सर्वोच्च विधि की भूमिका में होता है। संविधान देश का सबसे बड़ा कानून होता है, याद रहेगा आपको। देश का सबसे बड़ा कानून का मतलब देश की जो विधि निर्मात्री संस्था है, जिसको हम लोग विधायिका कहते हैं, विधायिका जब भी कभी नई विधि का सृजन करेगी तो वह विधि वैधानिक होगी या नहीं होगी, इसका आकलन संविधान के प्रावधानों के आधार पर किया जाएगा। यानी वह विधि अगर संविधान के प्रावधानों को चुनौती दे रही हो, संविधान के प्रावधानों से तालमेल नहीं रखेगी तो उसे निरस्त कर दिया जाएगा, तालमेल रखेगी तो उसे उसकी वैधानिकता प्रदान कर दी जाएगी। तो इस तरह से संविधान देश की सर्वोच्च विधि हो। तीसरी बात, संविधान हमें बतलाता है कि देश की राज व्यवस्था की प्रकृति कैसी है। अगर देश की राज व्यवस्था की प्रकृति एकात्मक है तो एकात्मकता को दर्शाने वाले तमाम प्रावधान आपको संविधान के भीतर दिखेंगे।
अगर देश की राज व्यवस्था की प्रकृति संघात्मक है तो संघात्मकता को प्रदर्शित करने वाले तमाम प्रावधान संविधान में अंतर्निहित होंगे, दिखेंगे। अगर देश की राज व्यवस्था की प्रकृति अर्ध संघात्मक है तो ज़ाहिर सी बात है संविधान में कुछ संघात्मक बिंदु भी दिखेंगे, कुछ एकात्मक बिंदु भी दिखेंगे। यानी जैसी प्रकृति संविधान की, वैसी ही प्रकृति देश की राजव्यवस्था की। ये तीसरी बात हम यहाँ समझते हैं। चौथी बात, संविधान हमें बतलाता है कि देश में सरकार का स्वरूप कैसा है, कैसी सरकार है। यह हमें संविधान से ही पता चलता है कि देश में संसदात्मक सरकार है, अध्यक्षात्मक सरकार है या अर्ध अध्यक्षात्मक सरकार है। और अंतिम बात संविधान हमें क्या बतलाता है? संविधान हमें यह बतलाता है कि सरकार चाहे जिस स्वरूप की हो, सरकार के विभिन्न अंगों की शक्तियों की परिधि क्या है। यानी अगर विधायिका है तो बता देगा संविधान की विधायिका की शक्तियों की परिसीमा यहीं तक है। अगर कार्यपालिका है तो संविधान बतला देगा कि कार्यपालिका की शक्तियों की परिधि यहीं तक है। न्यायपालिका की परिधि बता देगा यहाँ तक है। ऐसा इसलिए कि विधायिका, कार्यपालिका व न्यायपालिका आपस में टकराए नहीं, ये संविधान ही रेखांकित करता है। क्लियर? अब देखो, सीधे आते हैं हम लोग बिल्कुल प्रारंभ में जहाँ हमने टॉपिक रखा था। मैंने क्या बताया था आपको कि संकलन के आधार पे, यानी संविधान का जब हम वर्गीकरण करते हैं तो दो तरीके से करते हैं। एक तो इसके संकलन के आधार पे, यानी संविधान में चीजें कैसे लिखी गई है, संकलित की गई है। दूसरा, अंतर्निहित मूल्यों के आधार पर, यानी संविधान के अंदर जो विभिन्न प्रावधान है, क्या उन प्रावधानों के माध्यम से कुछ मूल्यों को, कुछ वैल्यूज को प्रदर्शित किया गया है। ठीक है। अब जब हम संविधान को उसके मूल्यों के आधार पर वर्गीकृत करेंगे तो वहाँ लिखित व अलिखित को भूल जाएँगे, क्योंकि लिखित संविधान भी मूल्य आधारित संविधान हो सकता है, मूल्य विहीन संविधान हो सकता है। अलिखित संविधान भी मूल्य आधारित संविधान हो सकता है, मूल्य विहीन सब संविधान हो सकता है। दोनों ही संभावनाएँ बनती है। क्लियर है? चलिए।
पहला वर्गीकरण संकलन के आधार पर। इसका वर्गीकरण करने जा रहे हैं हम लोग? संविधान का। अब संविधान का जब संकलन के आधार पर वर्गीकरण करते हैं तो पहले ही आपको बता चुका हूँ क्या होगा ये, या तो ये लिखित होगा या फिर अलिखित होगा। लिखित होगा या फिर अलिखित होगा। दूसरी बात देखिए, ये बात आप समझ चुके हैं कि संविधान चाहे जैसा भी हो वैधानिक मान्यता प्राप्त दस्तावेज होता है। और जब एक बार सुस्पष्ट हो गया कि ये दस्तावेज होता है तो जाहिर सी बात है इसके अंदर जो बातें होंगी है, शासनिक प्रशासनिक व्यवस्था को संचालित करने से संबंधित बातें होंगी, तो उन बातों को लिखा गया होगा। तो संविधान अपने मूल स्वरूप में ही चूंकि ये लिखा हुआ ही होता है, फिर इसे लिखित व अलिखित कहने का क्या मतलब है? तो पहली बात, हम यहाँ हिंदी व्याकरण नहीं पढ़ रहे हैं कि लिखित का पर्याय एक तरह से विपरीतार्थी अलिखित हो गया, अलिखित का विपरीतार्थी लिखित हो गया। हम राजनीति शास्त्र पढ़ रहे हैं, पॉलिटिकल साइंस, लिटरेचर नहीं है ये। तो हर सब्जेक्ट की अपनी टर्मिनोलॉजी होती है और सब्जेक्ट की प्रकृति के अनुसार ही उस सब्जेक्ट से संबंधित टर्म्स को रेखांकित किया जाता है, परिभाषित किया जाता है। क्लियर है यह बात? तो देखिए, पहली बात, लिखित संविधान भी दस्तावेज होगा और लिखित संविधान भी दस्तावेज होगा। लिखित संविधान रूपी दस्तावेज में भी शासनिक प्रशासनिक व्यवस्था को संचालित करने वाली बातें लिखित रूप से उल्लेखित होगी और लिखित में भी लिखकर उल्लेखित होगी। बस फर्क ये होता है कि जहां कहीं भी लिखित संविधान होगा, लिखित संविधान हमेशा हमेशा किसी किसी योजनाबद्ध निर्णय का परिणाम होता है। समझ रहे हैं? लिखित संविधान सदैव किसी योजनाबद्ध निर्णय का परिणाम होगा, जबकि अलिखित संविधान किसी योजनाबद्ध निर्णय का परिणाम नहीं होता। अभी तक बात साफ नहीं हुई है, आगे साफ होगी। अलिखित संविधान किसी योजनाबद्ध निर्णय का परिणाम नहीं होता। अब सवाल ये होता है कि ये योजनाबद्ध निर्णय का परिणाम, योजनाबद्ध निर्णय का परिणाम नहीं का क्या मतलब है? सीधी भाषा में अगर मैं कहूं तो लिखित संविधान को मूर्त रूप देने के लिए हमेशा हमेशा एक संविधान सभा जैसे इंस्टीट्यूशन की आवश्यकता पड़ती है। संविधान सभा यानी जिस देश में भी आप लिखित संविधान पाएंगे, तय मानिए वह लिखित संविधान किसी न किसी संविधान सभा के द्वारा निर्मित किया गया होगा। और जब संविधान सभा गठित होगी, खास करके इसी काम के लिए कि उसे देश के लिए संविधान तैयार करना है, जाहिर सी बात है संविधान सभा बेहद सजगता के साथ निर्णय लेगी, योजनाबद्ध तरीके से निर्णय लेगी कि हमारे संविधान का संकलन कैसा हो। समझ रहे मेरी बात? तो लिखित संविधान हमेशा हमेशा संविधान सभा के योजनाबद्ध निर्णय का परिणाम होता है, जबकि अलिखित संविधान के लिए संविधान सभा जैसी किसी संस्था की आवश्यकता नहीं होती। जब संविधान सभा जैसी किसी संस्था की आवश्यकता नहीं होगी तो बताइए देश का संविधान तैयार करने के लिए किसी योजनाबद्ध निर्णय की क्या आवश्यकता है? तो पहला फर्क लिखित व अलिखित में। लिखित संविधान के तहत हमें संविधान सभा का साक्ष्य मिलता है, अलिखित संविधान वाले देशों में संविधान सभा का कोई साक्ष्य नहीं मिलता। तो सवाल ये उठता है कि जब संविधान सभा का कोई साक्ष्य नहीं है तो फिर अलिखित संविधान अस्तित्व में आते कैसे हैं? तो अलिखित संविधान मूलतः देश की परंपराओं परंपराओं व रूढ़ियों की बुनियाद पर तैयार किए जाते हैं। अब हो सकता है किसी देश की परंपराएं इतनी समृद्ध हों कि अगर उन परंपराओं को ही हम ठीक तरीके से फॉलो करते रहें तो शासनिक प्रशासनिक व्यवस्था के संचालन में कोई समस्या नहीं आएगी। भाई, शासनिक प्रशासनिक व्यवस्था को संचालित करने वाले बिंदुओं को मुस्तैदी के साथ, है ना, सतर्क होकर उन्हें एक जगह कंपाइल करने की आवश्यकता तब पड़ती है जब हमें अपने देश की परंपराओं पर विश्वास नहीं होता। हमें लगता है कि जैसी हमारी देश की परंपराएं हैं उन परंपराओं के आधार पर हम राज व्यवस्था के उस स्वरूप की प्राप्ति नहीं कर सकेंगे जिसकी हम अपेक्षा कर रहे हैं। तो वैसे में हमें योजनाबद्ध तरीके से संविधान का संकलन करना पड़ता है कि संविधान में जब बातों को संकलित कर देंगे तो फिर लोग उन्हीं बातों के आधार पर शासनिक प्रशासनिक व्यवस्था को संचालित करेंगे, उन्हीं बातों को अमल करेंगे। अलिखित संविधान वाले देशों में अलग से इस तरह की बातों को संकलित करने की आवश्यकता ही नहीं, क्योंकि उन्हें अपनी समृद्ध परंपराओं पर यकीन होता है। वो मानते हैं कि हमारी परंपराएं, हमारी रूढ़ियां राज व्यवस्था को संचालित करने के लिए पूरी तरह से फिट्स हैं, पूरी तरह से फिट वंस हैं, पूरी तरह से उपयुक्त हैं।
तो फिर उन्हें ऐसे किसी झंझट की आवश्यकता नहीं पड़ती कि संविधान सभा का गठन करो, फिर संविधान सभा निर्णय लेगी कि कैसे कैसे प्रावधान होने चाहिए, जिन प्रावधानों के आधार पे देश के शासन का संचालन हो। तो ये फर्क है। अब देखो दूसरा फर्क, क्योंकि लिखित संविधान एक योजनाबद्ध तरीके से निर्मित किया गया होता है, तो जाहिर सी बात है इसे हम हमेशा एकल दस्तावेजी स्वरूप में रखते हैं। किस स्वरूप में? एकल दस्तावेजी स्वरूप में, यानी सिंगल कोडिफाइड डॉक्यूमेंट के रूप में लिखित संविधान होता है। एकल दस्तावेजी स्वरूप, यानी एक ही दस्तावेजी स्वरूप में आपको हर वो बातें दिख जाएंगी जो हम लोग संविधान के अंदर ढूंढते हैं। यानी संविधान के अंदर एक ही दस्तावेज के अंदर, यानी एक ही संविधान रूपी दस्तावेज के अंदर आपको दिख जाएगा कि सरकार के तीनों अंगों के बारे में क्या-क्या लिखा हुआ है। समझ रहे हैं मेरी बात? देश के लोगों की आशाओं व आकांक्षाओं के बारे में कौन-कौन सी बातें कही गई है, हमारा देश या हमारे देश की राज व्यवस्था किन आदर्शों की बुनियाद पर संचालित होंगी, उन आदर्शों का भी समावेशन उसी एक दस्तावेज में किया गया होगा। सब कुछ एक ही दस्तावेज में आपको मिल जाएगा। लेकिन अलिखित संविधान सामान्यतः एकल दस्तावेजी स्वरूप में नहीं होता, बल्कि जाहिर सी बात है बहु दस्तावेजी स्वरूप में होता है। तो सीधी बात यहां आप मेंशन कर सकते हैं, यह एकल दस्तावेजी स्वरूप में नहीं होता। अब कोई कहे कि ठीक है जी, मान लीजिए हमें मालूम है इंग्लैंड का संविधान अलिखित है, तो क्या इंग्लैंड की राज व्यवस्था को संचालित करने के लिए या फिर इंग्लैंड की विधायिका की क्या शक्तियां होगी, क्या कर्तव्य होंगे, कार्यपालिका के द्वारा क्या शक्तियां निभाई जाएंगी, क्या, क्या दायित्व निभाए जाएंगे, न्यायपालिका की क्या शक्तियां होगी, उसकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी, आखिर हम इसे पढ़ना चाहें तो कहां मिलेगा? मिलेगा दस्तावेजों के रूप में मिलेगा। कोई जरूरी नहीं है कि एक ही दस्तावेज में वो संकलित हो। हो सकता है न्यायपालिका के बारे में आपको अलग डॉक्यूमेंट रेफर करना पड़े, विधायिका के बारे में अलग करना पड़े, कार्यपालिका के बारे में अलग करना पड़े, बट होंगे सब दस्तावेजी स्वरूप में। ऐसा तो है नहीं कि इंग्लैंड के वातावरण में वहां के संविधान के प्रावधान उड़ रहे होंगे, देखना पड़ेगा ऐसे ऐसे, नहीं है, वो लिखी थी बट एकल दस्तावेजी स्वरूप में नहीं होगा। क्लियर है ये बात? दूसरी बात, क्योंकि लिखित संविधान को अस्तित्व में लाने के लिए संविधान सभा जैसी एक इंस्टीट्यूशन, एक संस्था की आवश्यकता होती है, और संविधान सभा बेहद सतर्कता के साथ, सजगता के साथ, बारीकी के साथ।
संविधान का सृजन करती है, संविधान को निर्मित करती है। जब कभी भी मान लीजिए कोई कार्य आपके द्वारा प्रारंभ किया जाता है तो प्रारंभ होने के बाद एक ऐसा वक्त आएगा जब आप घोषित कर देंगे कि अब यह कार्य समाप्त हो गया। जैसे मान लीजिए आपको किसी विषय वस्तु पर निबंध लिखना हो, है ना, तो आप ये कोशिश करेंगे ना कि ठीक है, अगर 600 शब्दों में लिखना है तो कम से कम आपकी कोशिश होगी कि 10 से 12 मिनट में हम इसे लिख डालें। तो जिस पॉइंट पे आप प्रारंभ करेंगे तो प्रारंभ करने के बाद एक ऐसा समय आएगा जब आप कहेंगे कि हाँ अब मैंने अपना निबंध लिख लिया, क्योंकि आप एक योजनाबद्ध तरीके से उस निबंध लेखन का कार्य कर रहे हैं। ठीक उसी तरह से संविधान सभा के द्वारा संविधान रूपी निबंध लेखन का कार्य किया जाता है। तो जब कार्य प्रारंभ होगा तो एक वक्त ऐसा आएगा जब संविधान सभा यह घोषित करेगी कि अब हमारा संविधान बनके तैयार हो गया। अब हमारा संविधान बनके तैयार हो गया का तात्पर्य है कि अब हमारा संविधान अधिनियमित हो गया। मीन्स लिखित संविधान हमेशा हमेशा अधिनियमित होता है। अधिनियमित, अधिनियमित का मतलब यह हुआ, एक ऐसी तिथि, एक ऐसा तारीख जिस तारीख को यह घोषित किया जाए कि अब हमारा संविधान वैधानिक अस्तित्व को प्राप्त कर लिया। Date of enactment means the date on which it is declared that the constitution has been brought into legal existence. आपको बताऊं, इस तरह की अधिनियमन की तिथि आप अलिखित संविधानों के संदर्भ में नहीं पाएंगे। यानी अलिखित संविधान अधिनियमित नहीं होता। जिस देश में अलिखित संविधान होगा उस देश के वासी ये बता नहीं पाएंगे कि हमारा संविधान कब बनके तैयार हुआ। ये कभी बनके तैयार होता ही नहीं है, यह निरंतर बनने की अवस्था से गुजरता रहता है, निरंतर बनने की अवस्था से गुजरते रहता है, निरंतर निर्माण की अवस्था से गुजरते रहता है, सृजन की अवस्था से गुजर रहा होता है। तो इसको हम लोग बोलते हैं अभ्युदित संविधान। तो अलिखित संविधान क्या कहलाया? अभ्युदित। यानी अलिखित संविधान के संदर्भ में आप, आपको कभी ऐसा ज्ञात नहीं होगा कि अच्छा यह संविधान अमुक तिथि को बनके तैयार हो गया, नहीं, लेकिन लिखित संविधान के संदर्भ में आपको देखने को मिलेगा। अब आप में से शायद ही कोई ऐसा हो जिसको यह ना मालूम हो कि भारत का संविधान लिखित है कि अलिखित। सबको मालूम होगा भारत का संविधान लिखित है। अगर आप भारतीय संविधान की प्रस्तावना को रेफर करेंगे तो प्रस्तावना की जो अंतिम पंक्ति है, लास्ट में जो लास्ट पैराग्राफ है, उसमें लिखा हुआ है, एक पार्टिकुलर तिथि दी हुई है, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास, नवंबर 26 1949।
यही वो तिथि है जिस दिन हमारा संविधान अपने वैधानिक अस्तित्व को पाया था, यानी सामान्य भाषा में कहे तो बनकर तैयार घोषित कर दिया गया था कि हाँ हमारा संविधान तैयार हो गया। अधिनियमन की तिथि। अलिखित संविधान वाले देशों में अलिखित संविधान के आपको इस तरह की अधिनियमन की तिथि नहीं मिलेगी। हमारा संविधान 26 जनवरी 1950 को लागू ज़रूर हुआ, लेकिन 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ही अपने वैधानिक अस्तित्व को प्राप्त कर लिया था, यानी हमारा संविधान एग्जिस्टेंस में आ गया था, बनकर तैयार कर लिया गया था, बनाकर तैयार कर लिया गया था। तो दूसरा विभेद आपने देख लिया लिखित व अलिखित में। लिखित संविधान के अधिनियमन की तिथि होती है, अलिखित संविधान के अंदर अधिनियमन जैसी कोई तिथि आपको देखने को नहीं मिलेगी। इससे पहले हमने जो फर्क देखा वो ये देखा कि लिखित संविधान हमेशा संविधान सभा जैसी किसी संस्था के सतर्क व योजनाबद्ध निर्णय का परिणाम होता है, जबकि अलिखित संविधान को निर्मित करने के लिए संविधान सभा जैसी किसी संस्था की आवश्यकता नहीं होती। यह देश की रूढ़ियों व परंपराओं पर संचालित होता है। यह सदैव यानी निरंतर विकास की अवस्था से गुजरता रहता है, निरंतर मेकिंग के फ़ेज़ से, बनने के आ, फ़ेज़ से, चरण से गुजरता रहता है। ये दूसरा फर्क हुआ। तो देख रहे हैं लिखित व अलिखित में हम किन बिंदुओं पे फर्क निकाल रहे हैं। अब ये नहीं कि मोटी बुद्धि लगा के सीधे बोल दे कि लिखा है इसलिए लिखित, नहीं लिखा है इसलिए अलिखित। ये लगाएँगे तो सब गड़बड़ हो जाएगा, क्योंकि अलिखित में भी तो बातें लिखित तो होती ही है। मैं शुरू में ही प्रूफ कर दिया था, तभी तो संविधान को लेके इतनी ज्यादा देर तक आपको समझाया। पहले संविधान समझ लो, फिर लिखित हुआ अलिखित तभी समझ पाओगे। क्लियर है? आइए अगला बिंदु देखते हैं जिसके आधार पर हम लिखित व अलिखित में विभेद प्रकट करते हैं। संविधान लिखित, अलिखित, लिखित। चलिए, यहाँ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी, यहाँ नहीं थी। यहाँ डेट ऑफ इनैक्टमेंट आपको दिख सकता है, यहाँ डेट ऑफ इनैक्टमेंट नहीं दिखेगा। आपके दिमाग में चीजें बनी रहे इसलिए शॉर्ट में लिख देता हूं। यहाँ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली होगी, यहाँ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली नहीं होगी। यहाँ डेट ऑफ इनैक्टमेंट होगा, यहाँ डेट ऑफ इनैक्टमेंट नहीं होगा, यानी अधिनियमन की तिथि नहीं होगा। दो फर्क आपने देख लिया। तीसरा फर्क आपको मालूम है कि संविधान यह बतलाता है कि देश की राज व्यवस्था की प्रकृति कैसी होगी। तो राज व्यवस्था की प्रकृति के ग्राउंड्स पे हम लिखित व अलिखित संविधान में विभेद देखेंगे।
राज व्यवस्था की प्रकृति। शॉर्ट में लिख दे रहा हूं, नेचर ऑफ पॉलिटी, कंफ्यूज नहीं होंगे आप। नेचर ऑफ पॉलिटी बोले तो राज व्यवस्था की प्रकृति। आप सबको मालूम है कि राज व्यवस्था की कितनी प्रकृतियां हैं? अमूमन तीन। कौन कौन? एकात्मक, एकात्मक, संघात्मक और अर्धसंघात्मक, है ना। संक्षेप में मैं आपको बताया भी हूं कि एकात्मक का क्या तात्पर्य है, संघात्मक का क्या तात्पर्य है, अर्धसंघात्मक का क्या तात्पर्य है। क्लियर है? देखिए, जिस देश में लिखित संविधान होगा उस देश की राज व्यवस्था की प्रकृति का अगर आप आकलन करना चाहें तो तय मानिए लिखित संविधान के संदर्भ में राज व्यवस्था की ये तीनों प्रकृति खुली होती है। अब यह डिपेंड करता है उस देश की संविधान सभा पे, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली पे। जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली लिखित संविधान का सृजन कर रही है, आखिर वो अपने देश की परिस्थितियों के अनुरूप अपने देश के लिए किस प्रकार की राज व्यवस्था को उपयुक्त समझती है। अगर उसे लगता है कि हमारे देश के लिए राज व्यवस्था की एकात्मक प्रकृति उपयुक्त है तो एकात्मकता को अपना लेगा। अगर उसे लगता है कि हमारे देश के लिए संघात्मक प्रकृति ज्यादा सूटेबल होगी, संघात्मकता को अपना लेगा। अगर इसे लगता है कि हमारे देश के लिए अर्ध संघात्मकता ज्यादा उचित होगा, अर्ध संघात्मकता को अपना लिया जाएगा। क्लियर है? यानी तीनों विकल्प खुले होते हैं लिखित संविधान के संदर्भ में। लेकिन ध्यान रखिएगा, अगर बात अलिखित संविधान की हो तो अलिखित संविधान के लिए राज व्यवस्था के ये तीनों स्वरूप खुले नहीं हैं। अगर संविधान अलिखित है तो तय मानिए देश की राज व्यवस्था की प्रकृति हर हाल में एकात्मक होगी, कभी संघात्मक नहीं, कभी अर्धसंघात्मक नहीं। इस आधार पे आप लिखित व अलिखित संविधान में विभेद उत्पन्न कर सकते हैं। क्लियर है यहां तक बात? किसी को कोई डाउट? गुड। चलिए, इस पैटर्न पे हमने देख लिया राज व्यवस्था की प्रकृति के संदर्भ में। अब आइए अगले, अगले, अगले पैरामीटर पे, अगले ग्राउंड पे हम देखते हैं किसी अन्य ग्राउंड पे कि आखिर इन दोनों में क्या फर्क है। देखिए, कॉन्स्टिट्यूशन यानी संविधान, चलो हिंदी में ही लिख लो, संविधान, है ना। यहां लिख देता हूं मैं, लिखित, अलिखित। आप देख रहे हैं संकलन के आधार पर ही विभाजन हो रहा है ना, बस हम लिखित व अलिखित में फर्क देख रहे हैं, ठीक है। संविधान सभा के ग्राउंड पे हमने देख लिया। चलो शॉर्ट में लिख रहा हूं, यहां कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली है, यहां कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली नहीं है। यहां पर डेट ऑफ इनैक्टमेंट है, यानी अधिनियमन की तिथि होगी, यहां आपको डेट ऑफ इनैक्टमेंट नहीं दिखेगा। तीसरा विभेद हमने क्या देखा, नेचर ऑफ पॉलिटी, यानी नेचर ऑफ पॉलिटी के संदर्भ में यहां पर तीनों विकल्प खुले हैं। एकात्मक यानी यूनिटरी भी हो सकता है, संघात्मक यानी फेडरल भी हो सकता है, अर्ध संघात्मक यानी क्वासाई फेडरल भी हो सकता है। तीनों विकल्प खुले हैं, लेकिन ओ सॉरी अलिखित है ना, लेकिन अलिखित के संदर्भ में नेचर ऑफ पॉलिटी की अगर बात की जाएगी तो बताओ क्या होगी, हमेशा हमेशा यूनिटरी होगी, यूनिटरी, केवल यूनिटरी। फेडरल या क्वासाई फेडरल की कोई यहां संभावना नहीं है, केवल एकात्मक। अभी तक यही तीन विभेद हमने देखा। चौथा विभेद है, अगर हम, जाहिर सी बात है, देश में लिखित संविधान हो या अलिखित संविधान हो, किसी न किसी प्रकार की सरकार की व्यवस्था तो ये संविधान कर ही रहे होंगे। भाई लिखित संविधान वाले देश में भी किसी न किसी प्रकार की सरकार होगी, अलिखित वाले देश में भी किसी न किसी प्रकार की सरकार होगी। क्लियर है ये बात? देखिए, अगर हम सरकार के विभिन्न अंगों की शक्तियों की परिधि का आकलन करें तो यह पाएंगे कि लिखित संविधान वाले देश में सरकार के जो तीनों अंग हैं, कौन-कौन? विधायिका, कार्यपालिका व न्यायपालिका। संक्षेप में मैं लिख रहा हूं लेकिन बोल पूरा रहा हूं। विधायिका, कार्यपालिका व न्यायपालिका। अलिखित संविधान वाले देश में भी हम सरकार के विभिन्न अंगों की बात करें तो अगेन हमें ये तीन अंग दिखेंगे, विधायिका, कार्यपालिका व न्यायपालिका। क्लियर है ये बात? विधायिका, कार्यपालिका व न्यायपालिका। अब देखिए क्या, क्या मैंने बोला, विभेद का बिंदु क्या रखा कि सरकार के विभिन्न अंगों की शक्तियों की परिधि का आकलन। अगर हम यहां पर सरकार के इन तीनों अंगों की शक्तियों की परिधि का आकलन करें तो कमोबेश हमेशा पाएंगे कि जो ये न्यायपालिका है, न्यायपालिका विधायिका तथा कार्यपालिका की तुलना में, विधायिका एंड कार्यपालिका की तुलना में व्यापक शक्तियों का उपभोग करेगी। इस पैटर्न को ध्यान रखेंगे, अंग्रेजी में लिख दे रहा हूं शॉर्ट में। Here judiciary always enjoys wider power as comparison to the remaining organs of the government, namely the legislative and the executive. That's it. ध्यान रहेगा आपको, यानी न्यायपालिका विधायिका व कार्यपालिका की तुलना में अत्यधिक स्वायत्तता का लुत्फ उठाएगी। अगर तकनीकी भाषा में कहें तो लिखित संविधान वाले देशों में न्यायपालिका की जो शक्तियां होंगी वो कहीं ना कहीं विधायिका व कार्यपालिका के कार्यों की समीक्षा कर सकेंगी। यानी यहां न्यायपालिका हमेशा विधायिका तथा कार्यपालिका के कार्यों को, कार्यों की समीक्षा कर सकती है। समीक्षा इस आधार पे कि विधायिका के द्वारा लिया गया कोई निर्णय या बनाया गया कोई कानून या कार्यपालिका के द्वारा लिया गया कोई निर्णय संविधान सम्मत है या नहीं है। अगर संविधान सम्मत नहीं है तो न्यायपालिका उसकी समीक्षा करते हुए उसे निरस्त कर देगी। तो आपको दिखा ना कि यहां पर न्यायपालिका के पास विधायिका व कार्यपालिका की तुलना में अत्यधिक स्वायत्तता है, ऑटोनॉमी है, क्लियर है। लेकिन ध्यान रखेंगे, जिस देश में अलिखित संविधान होगा वहां न्यायपालिका की शक्तियां काफी सीमित होगी। Here judiciary enjoys limited power, but in case of written constitution आप देखेंगे न्यायपालिका विधायिका व कार्यपालिका की तुलना में अधिशेष शक्तियों का उपभोग करेगी। लेकिन अलिखित संविधान में देखिए क्या ऑर्डर होगा सरकार के विभिन्न अंगों का। सबसे पावरफुल यहां विधायिका होगी, विधायिका के बाद दूसरे नंबर पे बारी आएगी न्यायपालिका की, और फिर अंत में किसकी बारी आएगी? कार्यपालिका की। आपको नहीं लगता कि लिखित संविधान के देशों में न्यायपालिका के पास अत्यधिक शक्तियां होंगी, जबकि अलिखित संविधान वाले देशों में न्यायपालिका के पास सीमित शक्तियां होगी। सीमित शक्तियां, सीमित शक्तियां इन ए सेंस कि न्यायपालिका यहां पर, यहां पर कार्यपालिका के कार्यों की तो समीक्षा कर सकती है, लेकिन विधायिका के कार्यों की व्यापक समीक्षा नहीं कर सकती। आगे जब हम लोग पढ़ेंगे तो ये दिखा, दिखता है कि विधायिका के कार्यों की भी समीक्षा कर सकती है, लेकिन बहुत ही संकुचित स्तर पे, व्यापक स्तर पे नहीं। व्यापक स्तर पे ये किसकी, किसकी समीक्षा कर सकेगी? केवल व केवल कार्यपालिका की। तो लबो लुआब ये है कि इस तरह के देशों में न्यायपालिका के पास सीमित शक्तियां होती है, यानी जिस देश में अलिखित संविधान होगा, अलिखित संविधान हमेशा न्यायपालिका को सीमित शक्तियां ही प्रदत्त करता है, सीमित शक्तियां ही प्रदान करता है। तो ये विभेद का अगला बिंदु हुआ। अब आप समझ गए होंगे क्या, क्या फर्क है लिखित व अलिखित संविधान में। अगली बात, लास्ट बिंदु हम लोग देखेंगे और लास्ट बिंदु तक जितना पीछे का पढ़ाया हूं आप देख रहे होंगे संक्षेप में हम लोग निरंतर उसको समअप करते जा रहे हैं, है ना, ताकि अंतिम दौर तक आपके पास चीजें बिल्कुल रिवाइज्ड मैनर में आपके दिमाग में बनी रहे। संविधान लिखित व अलिखित, इसी में हम लोग विभेद कर रहे हैं, लिखित अलिखित। क्लियर है ये बात? अब देखिए हमने अब तक क्या देखा, फटाफट उसको समाप्त कर लेते हैं। लिखित व अलिखित में एक एक विभेद। सबसे पहले क्या पाया हमने कि लिखित संविधान में, संविधान के संदर्भ में हमें कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली दिखेगी, यानी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का रेफरेंस मिलेगा। यहाँ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली यानी संविधान सभा का रेफरेंस नहीं मिलेगा। दूसरा, ये सिंगल कोडिफाइड डॉक्यूमेंट होता है, एकल दस्तावेजी स्वरूप, single codified document, single codified document A C D, संक्षेप में मैं लिख रहा हूं ना, कई बार इसको बोल चुका हूं, एकल दस्तावेजी स्वरूप। ये सिंगल कोडिफाइड डॉक्यूमेंट के रूप में नहीं होगा, क्लियर है। दूसरी बात, लिखित संविधान में डेट ऑफ इनैक्टमेंट आपको मिलेगी, अधिनियमन की तिथि, यानी वो तिथि जिस तिथि को यह घोषित किया गया हो कि संविधान पूर्णतः बन के तैयार हो गया, यह अपने वैधानिक स्वरूप को प्राप्त कर चुका है। लेकिन अलिखित संविधान के संदर्भ में आपको डेट ऑफ इनैक्टमेंट नहीं मिलेगा, क्लियर है। लिखित संविधान वाले देशों में राज्य व्यवस्था की अगर हम प्रकृति की बात करें, nature of polity, nature of polity, तो तीनों विकल्प खुले होंगे, unitary, federal, quasi federal, clear है, यूनिटरी, फेडरल, क्वासाई फेडरल। अब संविधान सभा के निर्णय पर डिपेंड करेगा कि इसने अपने देश के लिए राज्य व्यवस्था की किस प्रकृति का चयन किया है, लेकिन ये बहुविकल्प अलिखित संविधान के संदर्भ में खुले नहीं होते। अलिखित संविधान वाले देशों में अगर हम नेचर ऑफ पॉलिटी की बात करेंगे तो यहाँ सदैव सदैव एकात्मकता पाई जाएगी, यूनिटरी नेचर ऑफ पॉलिटी देखने को मिलेगी। क्लियर है ये बात? राज्य व्यवस्था का स्वरूप भी हमने देख लिया। सरकार के विभिन्न अंगों की शक्तियों के सीमांकन के मद्देनजर हम देखते हैं कि लिखित संविधान वाले देशों में here judiciary always enjoys wider power as comparison to the legislative and the executive. इसको मैं नीचे लिख दे रहा हूं।
यहाँ पे जुडिशरी हमेशा लेजिस्लेटिव और एग्जीक्यूटिव यानी विधायिका व कार्यपालिका से ज़्यादा स्वायत्तता रखेगी। लेकिन अलिखित वाले संदर्भ में हमने क्या देखा, यहाँ पर सबसे ज़्यादा स्वायत्तता, सबसे ज़्यादा ऑटोनॉमी, सबसे ज़्यादा शक्तियां किसके पास होगी? विधायिका की, लेजिस्लेटिव की। इसके बाद जुडिशियरी की, फिर बारी आएगी एग्जीक्यूटिव की, यानी ये पैटर्न है। क्लियर है? अब तक यही विभेद हमने देखा। अब लास्ट विभेद आपको बताने जा रहा हूं, और इसी के साथ लिखित व अलिखित संविधान का जो वर्गीकरण है ये टॉपिक आपका समाप्त हो जाएगा। चलिए भाई, संविधान किससे मिलकर बनेगा? संविधान अपने प्रावधानों से मिलकर बनेगा। प्रावधानों समझ रहे हैं, प्रोविजंस, यानी संविधान में कैसी कैसी बातें हैं। आपको बताऊं, जब संविधान के प्रावधानों की बात होती है तो अक्सर संविधान के कुल तीन अलग-अलग स्वरूप में प्रावधान संकलित होते हैं। प्रावधान मतलब संविधान में अंतर्निहित बिंदु, संविधान में उल्लेखित बातें ही संविधान की प्रावधान है। और संविधान के जो प्रावधान होते हैं इनकी तीन श्रेणियां होती है, यही समझ लीजिए, तीन श्रेणियां, ठीक है। एक क्या होगी? संविधान के नम्य प्रावधान, दूसरा संविधान के अनम्य प्रावधान, तीसरा संविधान में संभव है कुछ प्रावधान नम्य प्रकृति के हैं, कुछ अनम्य प्रकृति के हैं, यानी नम्य तथा अनम्य दोनों का मिश्रण ऐसा हो सकता है। अब इसको बताने से पहले, विभेद बताने से पहले थोड़ा मैं आपको समझा देना चाहता हूं कि संविधान के नम्य प्रावधान से क्या तात्पर्य है, संविधान के अनम्य प्रावधान से क्या मतलब निकालेंगे, और नम्य व अनम्य दोनों के सम्मिश्रण का क्या मतलब होगा। देखिए, नम्य को ही हम लोग क्या बोलते हैं? फ्लेक्सिबल प्रोविजंस, समझ रहे हैं। अनम्य को रिजिड प्रोविजंस, और नम्य तथा अनम्य का मतलब ही हो गया फ्लेक्सिबल प्लस रिजिड का सम्मिश्रण। इसी नम्य को हम लोग हिंदी में ही थोड़ा सा चलती फिरती भाषा में लचीला बोलते हैं और अनम्य को कठोर बोलते हैं। क्लियर है? देखिए, कोई भी संविधान नम्य है या अनम्य है, इस बात का आकलन इस आधार पर किया जाता है कि संविधान में नम्यता की डिग्री कितनी है, और नम्यता की डिग्री का आकलन संविधान के नम्य प्रावधानों के हवाले से होता है। अगर किसी संविधान के सारे के सारे प्रावधान नम्य प्रकृति के हैं तो हम बोल देंगे कि अमुक संविधान पूर्णतः नम्य है, पूर्णतः लचीला है। अगर किसी संविधान के समस्त प्रावधान अनम्य प्रकृति के हैं, यानी एक भी नम्य प्रावधान नहीं है, तो हम बोल देंगे कि संविधान पूर्णतः अनम्य है, पूर्णतः कठोर है। क्लियर है? और अगर किसी संविधान के कुछ एक प्रावधान नम्य है, कुछ प्रावधान अनम्य है, अब इसमें नम्य व अनम्य प्रावधानों की संख्या कुछ भी हो सकती है, कितना भी अंतर हो सकता है, लेकिन दोनों प्रकृति के अगर प्रावधान हैं तो हम बोलेंगे कि संविधान नम्यता व अनम्यता का मिश्रण है। क्लियर है ये बात? अब देखिए, नम्य प्रावधान का मतलब वैसा प्रावधान जो जो आसानी से संशोधित हो जाए, सिंपल, जो आसानी से संशोधित हो जाए, यानी संविधान का वह प्रावधान जो बेहद आसानी से संशोधनीय हो, बेहद आसानी से संशोधित हो जाए, जिसके संशोधन में किसी जटिलता का सामना न करना पड़े, तो समझ जाइए कि संविधान का वह प्रावधान नम्य है। दूसरा, अगर संविधान का कोई प्रावधान अनम्य है तो इसका मतलब साफ हो गया कि वह प्रावधान आसानी से संशोधित नहीं हो सकता। संशोधित होगा, संविधान का प्रावधान अगर अनम्य है तो इसका मतलब ये कतई नहीं हुआ कि वो संशोधनीय नहीं है, संशोधनीय होगा, अमेंड, अमेंडेबल होगा, उसका भी अमेंडमेंट कर सकते हैं, लेकिन अमेंडमेंट की जो प्रक्रिया होगी, संशोधन की जो प्रक्रिया होगी, वो आसान नहीं होगी, जटिल होगी। क्लियर है ये बात? और जिस संविधान में नम्य व अनम्य दोनों ही प्रकृति के प्रावधान हो, तो ऐसे में हम क्या कहते हैं कि इसमें कुछ प्रावधान ऐसे हैं जो बेहद आसानी से संशोधित हो जाते हैं, कुछ प्रावधान ऐसे हैं जो आसानी से संशोधित नहीं होते। तो आखिर इस तरह के दोनों ही तरह के मिश्रित प्रावधान किसी संविधान में क्यों रखे जाते हैं, आगे पढ़ेंगे हम लोग नियमित कक्षाओं में। अभी के लिए इस टॉपिक के मद्देनजर बस इतना समझ जाइए कि नम्य प्रावधान का क्या मतलब है और नम्य प्रावधान का क्या मतलब है। अगर कोई कहे कि यह संविधान नम्य संविधान है, नम्य संविधान है, तो नम्य संविधान का मतलब ये नहीं कि वो आ, उसका कवर रुई का हो, बड़ा मुलायम लगेगा, ऐसा नहीं है। उसके अंदर दिए गए प्रावधानों से हम उसकी नम्यता का आकलन करते हैं। तो उसके अंदर वे सारे प्रावधान हैं जो बेहद आसानी से संशोधनीय हैं। कोई संविधान कठोर है, इसका मतलब ये नहीं कि वो स्टेनलेस स्टील का बना हुआ है, लोहे का बना हुआ है, नहीं, उसके अंदर दिए गए प्रावधान, उसके अंदर दिए गए प्रावधान अनम्य किस्म के हैं, अनम्य प्रकृति के हैं, यानी उनकी संशोधनीयता या संशोधन की प्रक्रिया थोड़ी जटिल होगी, आसान नहीं होगी। क्लियर है? अब देखो, आ जाते हैं हम अपने मुद्दे पे कि लिखित व अलिखित संविधानों में संविधान के प्रावधानों के मद्देनजर आखिर किस तरीके से विभेद उत्पन्न करेंगे, कैसे विभेद जानेंगे। ध्यान रखिए।
अगर किसी देश का संविधान लिखित है तो लिखित संविधान वाले देशों में या फिर लिखित संविधान के साथ प्रावधानों के लिहाज से तीनों ही संभावनाएँ खुली होती है। यानी किसी लिखित संविधान के समस्त प्रावधान नम्य हो सकते हैं, किसी लिखित संविधान के समस्त प्रावधान अनम्य हो सकते हैं, किसी लिखित संविधान के समस्त प्रावधान, समस्त नहीं बल्कि किसी लिखित संविधान के कुछ प्रावधान नम्य हो सकते हैं, कुछ अनम्य हो सकते हैं, यानी दोनों का मिश्रण हो सकता है। समझ रहे हैं मेरी बात? अब ये किस पे डिपेंड करेगा? संविधान सभा पे डिपेंड करेगा। संविधान सभा अपने संविधान के अंदर किस तरह के प्रावधानों को समाविष्ट करना चाहती है, शामिल करना चाहती है। अगर संविधान सभा को लगा कि हमारे देश के संविधान के समस्त प्रावधान अनम्य होने चाहिए तो इसके साथ आ जाएगी। अगर संविधान सभा को यह उचित लगा कि नहीं, देश के संविधान के समस्त प्रावधान नम्य होने चाहिए, नम्यता को अपना लेगी। अगर उसे लगा कि कुछ प्रावधान नम्य हो, कुछ अनम्य हो, दोनों ही तरह के हो, तो के साथ आ जाएगी। लेकिन, लेकिन ध्यान रखेंगे, अगर बात अलिखित संविधान की हो तो अलिखित संविधान के समस्त प्रावधान शर्तिया तौर पे हमेशा हमेशा नम्य होंगे, कभी अनम्य नहीं हो सकते। जब अनम्य नहीं होंगे तो नम्य व अनम्य के सम्मिश्रण का कोई सवाल ही नहीं उठता। अब देखिए, अमेरिका का संविधान, यूएस, मैं यहीं पर लिख दे रहा हूं, मान लीजिए कोई ऐसा लिखित संविधान जिसके सभी प्रावधान पूरी तरह से कठोर है, पूर्णतः अनम्य हो, उस तरह का संविधान कौन सा है? यूएसए का संविधान। अमेरिकी संविधान के समस्त प्रावधान कठोर है, अनम्य है, लिहाजा हम क्या कहते हैं? अमेरिका का संविधान पूर्णतः अनम्य संविधान है, पूर्णतः कठोर संविधान है, पूर्णतः कठोर संविधान। क्लियर है ये बात? दूसरी बात, एक ऐसा लिखित संविधान जिसके समस्त प्रावधान नम्य हो, श्रीलंका का संविधान। श्रीलंका, श्रीलंका का संविधान याद रखिएगा लिखित संविधान है, लेकिन उस संविधान में आपको एक भी अनम्य प्रावधान नहीं दिखेगा, सारे के सारे नम्य हैं, सारे के सारे नम्य। अब एक ऐसा संविधान जिसके कुछ प्रावधान नम्य हो, कुछ अनम्य हो, तो भारत से खूबसूरत एग्जाम्पल कोई नहीं हो सकता। इंडिया का संविधान, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, नम्य भी है, अनम्य भी है।
अब अगर आपसे कोई पूछे कि भाई ऐसे कौन कौन से प्रोमिनेंट कॉन्स्टिट्यूशंस हैं जो अलिखित हैं, अब अलिखित हैं तो तय हो गया कि उनके पास विकल्प नहीं है। अलिखित संविधान के सभी प्रावधान शर्तिया तौर पे आवश्यक रूप से नम्य ही होंगे, लचीले ही होंगे। आपको बताऊं, वर्ल्ड वाइड लेवल पे कुल चार ही ऐसे संविधान हैं जो अलिखित हैं। कौन कौन? सबसे खूबसूरत एग्जाम्पल माना जाता है ब्रिटेन का संविधान, है ना, ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन। फिर आप आ जाइए न्यूजीलैंड का संविधान, यह भी अलिखित है। फिर आप आ जाइए सऊदी अरबिया का संविधान, सऊदी अरब का संविधान, और इसके अलावा जो चौथा है वो है आपका इजराइल का संविधान, इजराइल का। तो विश्व में यही चार संविधान हैं जो अलिखित है। क्लियर है? तो अब मैं आशा करता हूं कि लिखित व अलिखित में क्या विभेद होता है, लिखित संविधान व अलिखित संविधान में क्या फर्क होता है, आप इस बात को बखूबी समझ पाए होंगे। और आप विद्यार्थियों में जो लोग भी इस टॉपिक को समझ पाए हैं, आप समझ लीजिएगा कि सिविल सेवा की तैयारी के दौरान कोई भी विषय पढ़ने में या समझने में आपको समस्या नहीं आएगी। अगर यहाँ तक आपका दिमाग बिल्कुल फ्रेश तरीके से काम कर रहा है तो ये कहीं ना कहीं आप खुद से आप अपना स्व मूल्यांकन कर सकते हैं whether you should start your preparation for civil services examination और नॉट। अगर समझ रहे हैं तो 100%, चाहे आप बारहवीं, बारहवीं, बारहवीं के विद्यार्थी हों, चाहे आप ग्रेजुएशन फर्स्ट ईयर के हों या सेकेंड ईयर के हों, आप इस, इस परीक्षा की तैयारी के लिए पूरी तरह से कॉम्पिटेंट हैं। क्योंकि देखने में ये आसान टॉपिक जरूर था, लेकिन आपने महसूस किया होगा इसमें हम तमाम नई नई बातें सीख पाए। और सिविल सेवा के अंदर जो सामान्य अध्ययन के विभिन्न, विभिन्न खंड हम पढ़ते हैं, उन विभिन्न खंडों के अंदर इसी तरीके से हम लोग सीखते सिखाते हैं। तो आशा करता हूं कि आ, आपके लिए ये लेक्चर लाभप्रद साबित हुआ होगा। आगे फिर इसी तरह से किसी दूसरे टॉपिक के साथ फिर आपसे मुखातिब होऊंगा। वैसे इसके अंदर भी एक फेसेट रह गया है, अब चूंकि ये लेक्चर बहुत लंबा ना हो जाए इसलिए मैं यहीं पर रोक रहा हूं। देख रहे हैं, हमने अभी तक एक पक्ष को पढ़ा है। कौन सा पक्ष? संकलन के आधार पे संविधान का वर्गीकरण। अभी हम एक, एक पक्ष और रह गया है, अंतर्निहित मूल्यों के आधार पे संविधान का वर्गीकरण। तो फिर कभी पढ़ेंगे इसके बारे में, है ना। तो चलिए आज एक दूसरे से हम यहीं विदा लेते हैं। बहुत बहुत शुभकामनाएं आप सभी को। Thank you so much, all the best.